हेलो फ्रेंज आपका स्वागत है मेरे चैनल में तो ये बहुत सुन्दर सी टी लाइट और ये बहुत प्यारा वाइपरेंट कलर का शुबलाब हम आगे वीडियो में बनाएंगे तो जल्दी साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो जैसे हम खाने के डबे आते हैं तो में क्वारे पास उपर लेड़ जाती है मिरे पास दू-3 ये थी बाक्स में मैंने लगा दिये तो यह कंसर है बनाया जाए तो कुछ इस तरह से मैंने उस पर जैसो किया जैसो करने के बाद फिर मेने हैं क्लेकिए हैर्पस चोटी-चोटी बाल्स बना कर उनकों को डिजा recording होता है और फिर जो यह हमने लिखे दे इनको हाइलाइट करने के लिए हाँ यूज कि है हमने रड़ कलर और फिर साइड पर इसको वॉर्निश कर दिया है अपनी क्राफ्ट को सिक्यूर करने के पर उसके बाद काम आता है है यहां पर मिरर का तो कुछ इसतरह से मिरर से यह हमने डेकोरेट कर दिये अब थोड़ा सा और इसमें डेकोरेट का पार्ट है तो यहां नीचे लगा दिये हमने टेसल टेसल के जगह आप घंटी भी यूज कर सकते हो पॉम पॉम भी यूज कर सकते हो तो यहाँ में पाइब चोटी सी यह गंटी थी और फिर पॉम पॉम और कुछ बेट लेके colorful मैंने यहाँ कुछ इस तरह से इसको tag कर दिया है और इस तरह से मेरे ये simple सी जो lid रखी थी यह मैंने बना दी है इस तरह से मैंने और भी इसको मैंने MDF बोर्ड पर भी बनाए हैं तो यह मैंने बनाया है कि आप आराम से इसको बना सकते हो और बेकार जो आपके पास पड़े होंगे धकन तो यहां जो हम सेकंड डियावय बनाएंगे यहां पर लिया है मैंने यह फाइव इंच का MDF बोर्ड इसके जगह आप कार्ड़ बोर्ड भी यूज कर सकते हो ऐसा कोई जरुरी नहीं है कि MDF बोर्ड ही आप यूज करो तो यहां मैंने यूज किया है Nf बीज में उतना इसका मेंने में ट्यो लाईर रखनी है विए उतना उसका मैजर्में के लेगे कले से ने इसको कि कोटिंग और फिर वह बहुत अच्छे से सूख गई फिर उसके पाथ यहां पर मैंने कलर चोइस करें है दू लिए हैं यल्लो और रेड़ और पहले मैंने पूरे को कर ही हो गई है तो फिर यहां पर यह करने के बाद हमने किया इस पर गोल्डन छेड हाईलाइट करने के लिए तो इस तरह से यह वह कर दी हमने इसवाणी गड़ीन के वाननिश हो गहाई और इसके बाद mdf board थे मेरे पास इस पर मैंने अलग-अलग design के कुछ mirror लगाए हैं इस तरह से तीन पैंटर्न ready कर रहे हैं और यह मैंने मिनाया है wall decor के लिए तो यहां में use कर रही हूं दो चमच वाल पुटी एक चमच फैविकॉल थोड़ा सा color और थोड़ा सा पानी बना कर यह अच्छा सा एक paste ready कर दिया है और फिर यह इस पर जो मैंने तीन अलग-अलग बोड़ पर यह mirror लगाए हैं तो तीनों पर अलग-अलग करके मैंने यहां पर लगा दिये हैं color choice अपनी according कोई भी जो अपको color पसंद है आप वह ऐसा बना सकते हो आप बड़े भी बना सकते हो जैसा भी आप बनाना चाहो मेरे पास यह इतने ही थे available थे तो मैंने यह इसी पर बनाया है और इस तरह से मेरे यह तीन पीस ready हो गए है और फिर मैंने यहां पर से इसको हलके सी गिले कपड़े से तीनों को साफ किया है और फिर यह तीनों देखो कितने अच्छे से यह तीनों ready हो गए है अब इनको बारी आती है hang करने की तो उसके लिए हम इनको एक thread पर लेंगे और कुछ beads लेंगे तो यहां मैंने ली है wool क्योंकि मेरे पास macram नहीं थी तो आप किछ भी यूज कर सकते हैं वूल यूज कर सकते हैं macram यूज कर सकते हैं तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है जरूर मुझे कमेंट करके बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो देखने के लि कर दो